Hello and Welcome Friends आज की ये विडियो visualbasic.net को लेकर के है आपको मैंने पहले ही addition और multiplication बता दिया है कि visual basic में console app टयार करना है multiplication के लिए या addition के लिए तो कैसे तयार करेंगे आज हम बात करेंगे subtraction की और इसमें हम बात करने वाले हैं namespace के concept की याने name space का यूज़ करके ये program मैंने लिखा है और चलिया ये देखते हैं ये program किस तरीके से लिखा गया है तो यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ पर लिखा है मैंने using system text और फिर यहाँ पर name space का concept यूज़ किया और sub-names से बनाया है मैंने यहां पर देख सकते हैं और यह पूरा का पूरा प्रोग्राम कुछ इस तरीके से लिखा गया है अब इसको मैं अगर रण कर रहा तो देखिए के वाल आपको क्या करना है यहां पर अगर प्लस रख देंगे तो यह एडिशन करेगा अगर मल्टिप्लाई कर देंगे तो यह मल्टिप्लाई करेगा यानि स्टार सेंबल लगा देंगे तो मैंने माइनस लगा दिया है तो यहां पर यह सब्ट्रेक्ट करके हमें देगा ठीक है अभी इस प्रोग्राम को रण कर बाते हैं एक बार देखते हैं क्या होता है इसका रिजल् करना जितना माइनस करना आप वो दे दीजिए तो 55 में से 9 माइनस किया तो यहां पर आगया answer 46 देख सकते हैं यह program चल रहा है काम कर रहा है ठीक है अब यहां पर देख सकते हैं फिर मैं enter कर रहा हूं 66 फिर यहां पर 5 एंटर करता हूँ तो यह माइनस करके देगा देखे 6 में से 5 माइनस हुआ तो यह 60 बना रहा है तो यानि कि कुल मिला के यह कहना है कि यह integer को ही सब्ट्रेक्ट करेगा यह program integer के लिए लिखा गया है float के लिए अलग video बनाऊँगा तब तक के लिए keep watching thank you for watching this video